आज के वीडियो में आपको ये जो वर्क बेंच दिखा रहा हूँ, ये कफी यूसपुल है, जैसे हमें ये पाइप कट करना है, तो इसमें इस तरह से हम फिट कर सकते हैं, और मैं इस पाइप को आसानी से कट कर सकता हूँ. कई सारे उप्योगों में आपके ये वर्कपेंच आने वाली है पैकेज हमें कुछ इस तरह से रिसीव हुआ था सबसे पहले हम इस पैकेज की अन्बॉक्शिंग करते हैं और देखते हैं कि पैकेज में हमें क्या-क्या रिसीव हुआ है तो यहां पर आप देखेंगे पैकेज को मैंने कोल दिया है यहां पर हमें पैकेज में सबसे पहले इस तरह की दो सपोर्टर प्लेट जो है ये मिलते है इनमें ब्लैकेंड डेकर का लोगो है और ये मैटल के हैं इसके अलावा आप देखेंगे यहाँ पर दो wood की plates जो हैं यह हमें मिली हैं यह wooden plates हैं और top में यही लगती हैं इसके बाद हम package में देखते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे कि इसको install कैसे करना है इसके लिए कुछ instructions जो हैं इस chart में दिये गए हैं हाला कि मैं वीडियो में आ metal और plastic के कुछ parts हैं जिनसे जो wooden plates हैं उनको adjust किया जाएगा इसके अलावा आप यहाँ पर देखेंगे काफी सारे parts इस plastic के package में हैं और यहाँ पर हमें workbench के legs मिलते हैं तो यह right hand side का leg है और इसी तरह का एक leg हमको और मिला है जो की left hand side का leg है तो package में हमें यह सारे parts जो हैं यह म परना है installation समझने से पहले parts आप देख लीजिए right और left hand side के legs यह supporter plate इनको आपस में जोडने के लिए यह 8 nut bolt हैं और leg stopper इसके अलावा आप यहाँ पर देखेंगे यह wooden plates हैं और उसमें भी stoppers हैं यह एक प्लास्टिक के blocks हैं जो की wooden plates को हमारी workbench के main frame के साथ connect करेंगे wooden plates को adjust करन के लिए handle हैं और यहाँ पर एक plastic का socket पाना है यहाँ पर आप देखेंगे दो nut और कुछ plastic के part हैं जो की fold wheel feature भी इस workbench को देते हैं यह लंबे screw type rod जिनमें plastic part लगे हैं यह इसके jaws को adjust करने के लिए हैं चलिए अब मैं इस workbench का installation समझाता हूँ यहाँ पर एक screw driver की हमें जरूरत पड़ेगी सबसे पहले हम इसकी leg जो हैं उनमें stopper लगाएंगे तो यह right hand side की leg है और यहाँ पर stopper लगेंगे तो यह rubber की stopper है इनका direction आप देख लेजिए चुकि इस तरह से यह खुलेगी बाहर को तो stopper जो है इस direction में आपको लगाना है यह stopper इस direction में लगेगा और यह just opposite direction में तो इस तरह से हम इस leg में stopper लगा लेंगे और ऐसे ही हमें दूसरी leg में भी stopper लगाना है यहाँ पर हम सबसे पहले right hand side की leg के part जो है उन्हें install करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे एक hole है और इस plate में आप देखेंगे एक इस तरह का nut जो है जिसमें आप देखेंगे thread के अलावा कुछ उभार भी है तो यह इस तरह से हमारी plate के साथ leg के hole में जाएगा यहाँ पर आप देखेंगे उभार है और हमें इस तरह से इसमें डालना है फिर एक आप देखेंगे plastic का वह असर है इससे हमें लगाना है और इसके बाद इससे हम leg के hole में डाल देंगे यह अब हम यहाँ पर एक plastic का part जो है वो हमें साथ में मिला यह एक तरह का bolt है जिसे हम हातों से ही lose or tight कर सकते हैं तो इस bolt को हमें tight कर देना है यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि यह जो leg है यह right hand side की leg है और उपर side frame में आप देखेंगे एक hole है इस hole को हमें front side में ही रख चलिए मैं इस metal plate को install करके आपको दिखाता हूं यहाँ पर यह leg के साथ कुछ इस तरह से attach होने वाली है तो मैं इसे पहले right hand side की leg के साथ attach करता हूं right hand side की leg में आप दो hole देखेंगे यही पर यह fix होगी इस तरह से और इसमें हमें nut bolt जो है उन्हें tight करना होगा तो मैं यहाँ यहाँ पर एक nut bolt जो है जो कि हमें 8 nut bolt मिले है उन्हें से एक को हमें यहाँ पर tight करना है यहाँ पर आप देखेंगे इस तरह से हमें यह metal plate जो है उससे leg के साथ में connect करना है और मैंने एक nut bolt जो है यहाँ पर लगाया है और इसी तरह से आपको दूसरा भी लगाना है मैं दूस तो मैंने सभी nut bolt जो है उन्हें लगा दिया है मैं अब इन्हें screwdriver की साहता से tight करने वाला हूँ यहाँ पर आप देखेंगे इस तरह से मैंने इन्हें tight कर दिया है अब हम back side की supporting metal plate है उसे frame के साथ connect करने वाले है यह metal plate जो है लंबाई में थोड़ी छोटी है जो front side की metal plate है वो लं plate के साथ connect करने है जिससे कि यह leg के साथ में fix हो जाएगी अब हम आगे का process समझते हैं यहाँ पर आप देखेंगे यह jaw adjuster है इन्हें एक hole भी आप देख पाएंगे इन्हें कैसे fix करना है उससे मैं दिखाता हूँ उससे पहले मैं handle जो है इससे install करता हूँ यहाँ पर यह direction बा fix होगी इसे आप देखेंगे इस तरह से आपको निकाल लेना है और यहाँ पर handle जो है इसमें जो hole है उससे align करके यह pin जो साथ में आई है इसे आप इसी hole के अंदर डाल देंगे जिससे handle जो है वो हमारे main rod जो adjustable rod है उसके साथ fix हो जाएगी यहाँ पर आप देखेंगे यह ज hole में हमें adjust करना है कुछ इस तरह से यहाँ पर दूसरा plastic का block जो है यह किस direction में fix होगा आप इसे भी समझ लीजिए यह कुछ इस direction में fix होगा यहाँ पर इसे भी हम रख लेते हैं अब हम wooden plate जो है उसे fix करने वाले हैं हाला कि आपको same process से दूसरे side भी block पहले से ही adjust कर लेने है जिससे आप यह wooden plates आसानी से लगा पाएंगे यहाँ पर आप देखेंगे कि मैं अब इसमें एक nut जो है यह लगाने वाला हूँ कुछ इस तरह से हमने इस nut को लगाया और यह plastic का जो socket पाना है इससे हमने इसे tight कर दिया अब हम same process से दूसरे side भी adjustable जो यह rods है इने लगाएंग मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ इसमें threads है जिसमें यह हमारा nut जो है यह tight होता है तो इसे हम frame में इस तरह से देखेंगे आप मैं align करके आपको दिखाता हूँ यहाँ पर यह nut जो है यह लग जाता है अच्छा यहाँ पर जो plastic का यह block है इसमें एक side उभार लिये हुए जो की हमारे wooden plate में एक hole जो है इसमें adjust होता है तो मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ कुछ इस तरह से यह हमारे main frame के साथ जो wooden plate है वो connect होती है इसके बाद socket पाने से हम इसको tight कर देते हैं अब मैं यहाँ पर frame में आपको यह बड़ा सा hole दिखा रहा हूँ इस hole में हमारा दूसरा जो plastic का block है यह लगेगा यहाँ उभार लिए है इसको हमें इस hole में fix करना है इसके बाद आप देखेंगे मैं दूसरे side का यह जो handle है इससे fix कर देता हूँ और यहाँ पर जो यह hole है इसमे handle का hole जो है उसे align करके इस pin को डाल देंगे जिससे यह handle fix हो जाएगा अब य यहाँ पर आपको फिर से ध्यान देना है कि जो plastic block है उसमें उभार लिए हुए जो यह सिरे है इनको हमें बाहर वाले hole में इस तरह से fix करना है इसके बाद हम जो nut है उससे tight करेंगे यह nut जो है यह यहाँ पर इस तरह से tight होगा यहाँ पर यह wooden plate fix रहती है यानि movement नहीं करती ह इस side का nut जो है इसे भी मैं tight कर देता हूँ और socket पाना जो plastic का हमें मिला है उससे इन nuts को हम tight कर सकते हैं इसके बाद आप देखेंगे कि मैं handle को rotate करता हूँ तो इसके jaws जो है वो आंगे पीछे movement करते हैं तो इस तरह से हम इसे adjust कर सकते हैं और मैं यहाँ पर अब इसमें stopper लग आप चाहें और इस तरह से handle को rotate करने पर इसके jaws जो है वो नजदीक आते हैं यानि clockwise रोटेट करने पर jaws नजदीक आएंगे और अब हम इने anti clockwise जब rotate करते हैं तो jaws जो है वो दूर जाते हैं तो इस तरह से ये black and decker की workmate bench जो है इसमें आप 60 cm तक की scale भी देख पाएंगे workbench को fold या unfold कर सकते हैं मैं इसे unfold करता हूँ इस तरह से ये unfold हो जाएगी और अब हमें क्या करना है plastic part जो हैं उनको अब हम tight कर देंगे जिससे ये इसी स्थित में fix रहेगी Amazon पर ये workbench 2900 में आपको मिल जाएगी purchase link मैंने वीडियो के description में दे दिया है उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपके लिए helpful रहेगा आज के वीडियो में इतना ही thanks for watching have a nice day